नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel master of social work पर। और आपको अगर social work NET JRF PhD से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ हमारे telegram Channel और WhatsApp Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, ये जो आपका दिसंबर 2022 साइकिल का जो एग्ज़ाम हुआ था मार्च में social work का, उसके बारे में आज हम बात करेंगे और उसके क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और एक मेरा सजेशन है कि जब भी क्वेश्चन स्क्रीन पे आएगा आप ट्राई करिएगा कि आप खुद से स्टॉप करके उस क्वेश्चन को पहले सॉल्व करने की कोशिश करें, उसके बाद उसका आंसर आप देखें। तो इससे आपकी प्रैक्टिस आपको पता चलेगी कि आप, आपका कितना अच्छा प्रिपेयर हो रहा है अभी और कितना काम आपको करना बाकी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है वो है the Indian Social Work Congress is organised every year, it is an initiative of, मतलब जो भारतीय समाज कार्य सम्मेलन कांग्रेस प्रत्येक वर्ष जो आयोजित की जाती है वो किसकी पहल से की जाती है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे। इस चारों ऑप्शन में से जो सही ऑप्शन होगा वो है National Association of Professional Social Workers in India. ये आपका सही जवाब है। ठीक है, आप लोग खुद से भी ट्राई करिएगा, क्वेश्चन जब भी लगाने बैठिएगा तो वो ट्राई करिएगा कि आप खुद से उस क्वेश्चन को पहले सॉल्व करें, स्टॉप करके उसके बाद आप इसको करें, इसका आंसर देखें। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये रहा आपका सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन ये है कि after the Second World War in England, William Beveridge published a report generally known as Beveridge report. It name was, its name was, मतलब कि जो द्वितीय विश्व के बाद आपको, आपने पढ़ा होगा कि विलियम बेवरिज जो थे उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी जिसमें उन्होंने पांच जाइंट्स के बारे में बताता, बताया था। फाइव जाइंट्स आपके जो होते हैं, याद होगा अगर आपको, आपने वीडियो देखी होगी, आपने खुद से पढ़ा भी होगा तो। तो इसका जो टाइटल था वो था social insurance and allied services. ये आप हर बार आपको ना जो भी आप नेट का पेपर देखोगे इस टॉपिक से आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन ज़रूर आएगा। कभी बेवरेज रिपोर्ट का टाइटल पूछ देता है, कभी पूछ देता है कि ये कब पब्लिश हुआ था, कभी ये पूछ देता है कि वो पांच जो जाइंट थे उनको मैचिंग करने के लिए आपको आ जाएगा कि मैच करिए कुछ ऑप्शंस के साथ। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे। तो इस क्वेश्चन जो टॉपिक है इसको अच्छे से आप पढ़ के जाइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
इसके बाद जो तीसरा क्वेश्चन है वो ये है कि जो पहला एडिशन आया था encyclopedia of social work in India, इसको सबसे पहले किसने पब्लिश किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपको बहुत ध्यान दे के बताना होगा, क्योंकि अधिकतर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमेशा सेंट्रल सोशल वेलफेयर बोर्ड पे टिक कर देते हैं। बट कोशिश करिएगा कि आ, सही तरीके से क्वेश्चन को देखिएगा कि इसमें पूछा क्या गया है, यहाँ पे फर्स्ट एडिशन पूछा जा रहा है, तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। जो कि सबसे पहले जो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग, उन्होंने इसे पब्लिश किया था फर्स्ट टाइम, ठीक है। इसके बाद हम फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन ये है कि जो पहली चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन फाउंड हुई थी वो कब हुई थी और कहाँ पर। यहाँ पे देखिए आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शंस अलग-अलग तरीके से मैच करता हुआ मिल जाएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले जो आपका जो फर्स्ट चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश हुआ था वो हुआ था इंग्लैंड में और अट्ठारह सौ उनहत्तर में। कुछ लोग जल्दीबाजी में हो सकता है शिकागो पे लगा दे, बट इसका ख्याल रखिएगा, ठीक है। तो अट्ठारह सौ उनहत्तर में हुआ था और यहाँ पे चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन पूछा गया है, ठीक है, सेटलमेंट हाउस नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और ये किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था ऑक्टिविया हिल और सैमुअल बर्नेट के द्वारा, ठीक है, ये याद रखिएगा। इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, तो सेटलमेंट हाउस और चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन इनको आप अच्छे से पढ़ कर जाइएगा, ठीक है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया है, इसमें पूछा गया है कि which of the following is not a structural feature of caste system highlighted by Ghurye. मतलब जो घूरे थे उन्होंने जाति व्यवस्था में से निम्नलिखित में से कौन सी जो संरचना में कौन सा ऐसा था जिसको उन्होंने रेखांकित नहीं किया था, उन्होंने हाईलाइट नहीं किया था। मतलब आपको इसमें से जो नहीं घूरे द्वारा नहीं बताया गया है उसको चूज़ करना है। तो इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए, है ना। इसमें देखिए तीन चीज़ें उनकी थी, इसमें से तीन चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। जो सेगमेंट डिवीज़न है वो उन्होंने बताया था, तो ये नहीं होगा, ठीक है। फिर है कि हायरार्की इन्होंने बताई थी, तो यानी कि ये भी इसका आंसर नहीं है। इसके बाद है lack of choice of occupation, ये भी उन्होंने अपने उसमें हाईलाइट किया था, तो नहीं होगा। तो ऑप्शन बच रहा है प्रॉपर अकोमोडेशन, तो जो इसका आंसर होगा नॉट. हमेशा क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि जल्दबाजी में हम लोग होते हैं या उस टाइम पे प्रेशर होता है कि एग्ज़ाम रूम में होते हैं, तो उस टाइम पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। इसका हिंदी में भी आप देख सकते हैं, जातीय व्यवस्था के निम्नलिखित कौन सी संरचनात्मक विशेषताएं घूरिये द्वारा रेखांकित नहीं की गई थी? तो उपयुक्त आवास जो होगा वो नहीं है और बाकी चीज़ें हैं। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a set of norms and values that distincts a group from the larger society known as a, मतलब प्रतिमानों और मूल्यों का वह समुच्चय जो किसी समूह को वृहद समाज से अलग बनाता है। मतलब आपको ये बताना है कि ऐसे कौन से नॉर्म्स या वैल्यूज होते हैं जो कि ग्रुप को एक जो लार्जर सोसाइटी है उससे अलग दिखा रहा है, बता रहा है, ठीक है। तो इसका क्या आंसर होगा? आप इसको ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन को, उसके बाद इसका आंसर कीजिए। तो यहाँ पे आपको जो एक चीज़ मिलेगी वो है सब कल्चर, है ना, सब कल्चर इसमें होगा और बाकी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। सोसाइटी, सोसाइटी में आपको मल्टीकल्चर दिख जाता है, आपको पेट्रियार्की दिख जाएगी और पर्सनालिटी ये भी आपका आ जाएगा, व्यक्तित्व, ठीक है। तो मतलब इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ये है, सब कल्चर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें है कि जो रॉबर्ट मर्टन थे उन्होंने सोशल फंक्शन को कैसे एक्सप्लेन किया है, ठीक है। यहाँ पे आपको मल्टीपल चॉइस जो आंसर है, ऑप्शन है, चूज़ करना है। तो इसमें आपको बहुत ध्यान से देना होगा कि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे जो अगर आपने इसकी रॉबर्ट मर्टन द्वारा ये पढ़ा होगा, जो इन्होंने दिया था अपना थ्योरी में सारी चीज़ें बताई थी, तो उसके अनुसार जो मैनिफेस्ट फंक्शन है ये और लैटेंट फंक्शन, ये दो आपको मिल जाएंगे। तो इसमें से आपको ये ऑप्शन कहाँ दिख रहा है? तो ये ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे, option number three A and D, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये आप उसका हिंदी में भी देख सकते हैं। रॉबर्ट मर्टन ने सामाजिक प्रकार्य को इस रूप में व्याख्यात किया है, तो ये आप देख लीजिएगा। सुस्पष्ट प्रकार्य, विमर्शक प्रकार्य, विबंधान प्रकार्य, ऐसे करके आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है, who has use the term primary group to a small association of people connected by ties of an emotionally involving nature. ये किसने दिया था? प्राइमरी ग्रुप की बात किसने की थी? किसने प्राइमरी और सेकेंडरी ग्रुप में चीज़ों को बांटा था? एक बार आप अपने दिमाग पर थोड़ा सा जोर डालेंगे तो आपको याद आ जाएगा। तो ये जो होंगे यहाँ पे कूले, कूले ने प्राइमरी और सेकेंडरी ग्रुप की बात की थी और उन्होंने ही बताया था कि कैसे लोग फेस टू फेस इंटरेक्शन होता है, इंटरकनेक्टेड कैसे होते हैं, सारी चीज़ें उन्होंने एक्सप्लेन की थी। तो ये आप जब पढ़ोगे, हमने इस पे वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि whose motto was help without alms, मतलब भिक्षा के बिना सहायता, ये किसका आदर्श था? तो ये जो दिया था ऑक्टिविया हिल ने दिया था। उन्होंने कहा था कि लोगों को कैपेबल बनाना है कि वो अपनी हेल्प खुद कर सके, उनको कोई ज़रूरत की चीज़ें देने से अच्छा है कि आप उनको इस तरीके से सक्षम बनाएं कि वो सारी चीज़ें वो खुद अर्न कर सके अपनी मेहनत से या अपने स्किल्स से या उनके पास जो भी आ, काम हो उससे, वो किसी पे डिपेंडेंट ना रहे। यहाँ पे इन्होंने ऑक्टिविया हिल ने ये कहा था। अगर आपने आ, देखा होगा वीडियोज़ में तो हमने इसके बारे में बात की है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि a group to which people may feel they belong even if they are not actually members is known as, मतलब कि ऐसे कौन से समूह होते हैं जिसमें लोग अपने आप को जुड़ा हुआ अनुभव करते हैं जबकि वास्तविकता में वो उस ग्रुप के सदस्य नहीं होते हैं। मतलब आप उसके मेंबर नहीं होंगे फिर भी आप वहाँ से फील करते हैं, आप उससे अपनापन फील करते हैं, आपको जुड़ाव महसूस होता है। तो ये किसने दिया था अगर आपको याद हो तो ये एक जो रेफरेंस ग्रुप की बात कही गई थी कि संदर्भ समूह, इसमें क्या होता है जैसे कि आपका कोई आदर्श होगा, जैसे कोई एक्टर या कोई मॉडल या कोई आ, कुछ भी हो सकता है, किसी ऑक्यूपेशन या प्रोफेशनल कोई व्यक्ति है, उसकी पर्सनालिटी है जो आप उससे खुद को रिलेट कर पाते हैं, आप उसके ग्रुप के सदस्य नहीं हैं लेकिन आप खुद को वैसा फील कर पाते हैं, आप उनके दिए गए आदर्शों पे या उनके उनसे उनको देखकर आप मोटिवेट होते हैं, कोशिश करते हैं आपकी उस तरीके से आपकी भी पर्सनालिटी हो, तो ये आपका रेफरेंस ग्रुप आ जाता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है वो है कि Douglas has classified group process as, इसमें ये है कि जो डगलस थे उन्होंने सामूहिक प्रक्रियाओं को वर्गीकृत किया था, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ आपको चूज करना है। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो है question option number four, basic, structural, locomotive and molar. ठीक है, ये आपका सही आंसर होगा। तो इसको आप देख लीजिएगा, एक बार पढ़ लीजिएगा अच्छे से। इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है वो है कि which of the following is not an approach of community organisation, मतलब कि इसमें से ऐसा कौन सा अप्रोच है जो कि कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन में यूज नहीं होता है। नॉट, नॉट पूछा है यहाँ पे। तो जैसे कि हमें पता है कि स्पेसिफिक कंटेंट अप्रोच होता है, जनरल कंटेंट अप्रोच होता है, फिर प्रोसेस अप्रोच भी होता है, ये आपको देखने को मिल जाएगा कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन में, है ना। लेकिन इनर रिसोर्स अप्रोच ये आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो ये जो इसका राइट आंसर है वो है इनर रिसोर्स अप्रोच, आंतरिक संसाधन उपागम। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे हम आएंगे तो ये है कि the principle of social action proposed in the text social work and social action are derived from the methodology used by. मतलब जो social work and social action नामक पुस्तक है उसमें जो सामाजिक क्रिया का सिद्धांत दिया गया है वो किसके द्वारा प्रयोग में लाया गया है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये महात्मा गांधी जो थे ये इनके द्वारा यूज किया गया था। ठीक है, तो ये आपका आंसर होगा। अब ये है फोर्टीन नंबर का जो आपका क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है who among the following is not close to conflict perspective of community work. ठीक है, इनमें से कौन है जिन्होंने सामुदायिक कार्य के संघर्ष संबंधी दृष्टिकोण के निकट नहीं है, मतलब इसमें से कौन है जो कंफ्लिक्ट पर्सपेक्टिव के निकट नहीं है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, तो इसमें जो आंसर होगा वो होगा एम जी रॉस। ठीक है, बाकी जितने लोग हैं उन्होंने बात की है कि जब समाज में जब कन्फ्लिक्ट होगा, लोग लोगों में आपसी तनाव होगा, तभी वो चीज़ें चेंज होंगी, लोग आपस में विचार मतभेद बाकी चीज़ें होने के बाद ही होती हैं। आप ये पाउलो फेरियर जो थे उनके विचारों में भी देख पाएंगे, सॉल एलिस्की हैं उनके भी, और जो यहाँ पे मूली थे वो उनके में भी आप ये देख पाएंगे। तो ये आप पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ें क्लियर रहेंगी, तो आपके लिए आंसर करना ईजी हो जाएगा। यहाँ पे आपको देख लीजिए इसमें से कौन अलग दिख रहा है, तो वो एम जी रॉस है। इसके बाद जो फिफ्टीन नंबर का आपका क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि which of the following does not contribute to the principle of credibility building. इसमें से ऐसी कौन सी जो सिद्धांत नहीं मिलती है उसके बारे में बात करना है कि विश्वसनीयता निर्माण में कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो नहीं आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसमें आप देखिए आपने पढ़ा होगा महात्मा गांधी का जो था उसमें उन्होंने गुडविल की बात जो उनकी कही गई है कि gesture of goodwill toward the opponent, तो ये तो नहीं होगा। इसके बाद है एग्जाम्पल सेटिंग, मतलब आप लोगों को उदाहरण दे के आप वहाँ पे खुद को प्रस्तुत करते हैं, आप खुद एक उस जो आप चाहते हैं समाज में लोगों को जिसके बारे में पता चले, लोग जैसा करना चाहिए, आप खुद उसके एग्जाम्पल होते हैं, आपके पर्सनालिटी में वो चीज़ें लोगों को दिख रही होती हैं। इसके बाद selection of typical urgently felt problems, तो ये तीनों तो नहीं होंगे।
ये यहाँ पे आपको पॉलिटिकल, जो पॉलिटिकल सपोर्ट है वो आपका आंसर होगा, ठीक है, क्रेडिबिलिटी बिल्डिंग में। तो आज हमने ये पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। तो ट्राई करेंगे कि जो क्वेश्चन है हम पेपर ये सॉल्व कराएं, इसके बाद हम आगे के क्वेश्चन पेपर्स भी सॉल्व कराते रहें, क्योंकि आपके एग्जाम में टाइम नहीं रह गया है। तो आप लोग क्वेश्चन जो भी आप लोग पढ़ रहे हो, जो भी तैयारी कर रहे हो जिस जिस टॉपिक का, उसको आप ज़रूर एक बार क्वेश्चंस लगाइए, मॉक टेस्ट लगाइए, या क्वेश्चन पेपर आपके पास है तो उनको लेके खुद बैठिए और सॉल्व करिए। इससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है और किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, और आपका एक माइंडसेट उस तरीके से काम करेगा। तो आप जब एग्ज़ाम में जाओगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये कैसे क्वेश्चन है, आपके पास आपको आइडिया रहेगा। तो ये इसमें आपको हेल्पफुल होगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आपके फ्रेंड्स जिनको रिसर्च या PhD या NET JRF से रिलेटेड कोई भी तैयारी कर रहा हो तो आप उनको उनके साथ ये वीडियो हमारा शेयर कर सकते हैं। And thank you for watching.